हेलो दियर स्टूदिंस दिशेश बित पाउडर अफ लाफ एक्स करियर और करियर कूछ और आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए इसलें इपॉर्टेंट है क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि सब्सक्राइब की बेस्ट कंपनीज कौन सी है तो मैंने सूछा कि क्यों ना एक ऐसा बीडियो बना दिया जाए जिसमें आपको यह भी बता सकीए dólares के जो ऑगस्ट میں होता है उसमें कौन से कंपनीज आते हैं और जो आवडर करने के लिए ठीकये और इसको मैं साइड कर देता हूं यहाए तो देखते हैं प्रिम कौनसी कुंसी है सबसे पहले एंग्लो इस्टन दूसरा ग्रेट इस्टन अच्छा इसमें एंग्लो इस्टन ऐसी कंपनी इसका अपना कुद का कॉलेज है यहाँ पर आप जा सकते हो आप मतलब यहां से डिनस आपको इसके कॉलेज सही करना पड़ेगा इन दे सेम वे ग्रेट इस्टन में भी है यहां के कॉलेज सही करना पड़ेगा मसी इस समय अपने मैक्सिममम कैड़ेट्स मुझे लग रहा है और मोस्स सारे के सारे कैड़ेट्स वह आयमाई नोयड़ा कोई दे रहा है it is a good company synergy के कैड़ेट्स कई चेगे पर जाते हैं मतलब वो IMU campus में भी जाते हैं या फिर IMU campus के लावा हो AMED में भी जाते हैं तोलाणी में भी जाते हैं IMI में भी जाते हैं कई जगे पर जाते हैं और अभी जिन companies की बात कर रहा हूँ यह सारी की सारी को companies हैं जो August batch में sponsorship देती है, fleet management भी अलग-अलग colleges में जाती है, fleet management जो है, यह आयमाई नोइडा में, T.S. रहमान में, तोलानी में, इन सब colleges में जाती है, scorpio बहुत ही कम credit लेती है, generally यह तोलानी में, यह फिल T.S. रहमान में जाती है, fleet management किसमें भी आती है, आयमाई नोइडा में भी, यहाँ पे भी काफी सारे student, fleet management के, मैं scorpio के बारे में बात कर रहा था, scorpio जनली तोलानी में जाती है, tom भी बहुत ही rarely cadets लेती है, बहुत कम cadets लेती है, और यहाँ भी जनली reference बहुत चलता है, goodwood T.S. रहमान में आती है, और बिलकुल last moment पर ही आती है, और last moment में अलब most of the time IMU CD के बाद ही आती है, August batch में, इसके अलावा BSM है, BSM वैसे Great Eastern में भी आती है, और कभी-कभी पहले भी T.S. रहमान में आती है, MMSI है, MMSI है माई लोहिटा में आती थी, जनली और Great Eastern में भी इनके cadets जाते हैं, MSI भी है, लेकिन बहुत कम cadets लेते हैं, SCI तो आपको सबको पता है, Shipping Corporation of India और इनकापना कुद्गा कॉलेज है, ESM कापना कॉलेज है, समुद्रा, Institute, Eastern Pacific, डिरेक्ली तो अभी किसी को भी sponsorship नहीं दे रही है, लेकिन आईए अपने cadets उठाती है, जनली तोलानी से, या फिर Great Eastern से अपने cadets उठाती है, Nordrans भी Great Eastern में भी आती है, और एक-दो बार समुद्रा में भी आई है, विलेमसन, रचा, Nordrans डारेक्ली आपको sponsorship नहीं देगी, लेकिन यह किसी कॉलेज में आती है, विलेमसन, लास्ट येर में आई थी, लेकिन उसके पहले आई थी, तोलानी में आती है, इसके अपने कॉलेज है, कुछ के अपने कॉलेज है, कुछ के अपने कॉलेज नहीं है, तो उनकी कॉलेज फिक्स है, जो T.S. रहमान में, आई आई माई रोड़ा में, या कहीं ऐसी जगे पर ये अपने कॉलेज आपको प्रॉवाइड करा देंगे, ठीक है, अब बात करते हैं, कि इन में से वो कंपनी कॉनसी है, जो FAB Batch के लिए आती है, तो FAB Batch के लिए आती है, आपके पास Anglo Eastern, Great Eastern, Fleet Management भी आने लगी है, लास्ट येर से, उसके अलावा समुद्रा, यानि की ESM, समुद्रा में ESM आती है, और Shipping Corporation of India, इतनी कंपनीज हैं, जो FAB Batch के लिए आती है, बागी सारी की सारी कंपनीज में कुछ भी कहना मुश्किल है, इट में भी पॉसिबल कि सिनर्जी इस बार आ जाए, क्योंकि लास्ट येर ऐसा सुनने में आ रहा था कि सिनर्जी के आने के चांसेज है, इस बार भी ऐसा सुनने में आ रहा है लेकिन जबकर सेनर्जी की तरफ से कोई भी इंफोमेशन नहीं आती तब तक उसको पक्ता मत मानों अगर कोई इंफोमेशन आएगी उसकी वेबसाइट पर या कहीं पर भी तो मैं डेफिनिटली वीडियो बना करके आपको बता दूंगा बट फिलाल अगर देखा जाए तो कौन सी कंपनीज है जो हमारे पास स्वैब बैच के लिए वेलेबल है वो है एंग्लो इस्टन, ग्रेट इस्टन, फ्लीट मैनेजमेंट, एसम और एस्टन, यह पाच कंपनीज है जो फिलाल हमारे लिए अवेलेबल है अब इन में बहुत आफलो पूछते कि सरण इसका एज क्राइडीर और ग्रेट इस्टन को एजडिए क्राइडीराच्गा है ऑम इसके बाद हम ने ले सकते हैं शेपंग क्राइड ए एजडिए टेरियर तक है जर्री मैं लंकि यहां पर बहुत जादा वेटिंग पीरर्यट है यहां बोला है, के बारे में आपको ज़्यादा information नहीं दे सकता आपको अच्छी तरीके से पता है कि एक रेट एग्जामिडेशन होगा उसके साथ में साइक टेस्ट होगा उसके साथ में इंटर्व्य होगा आपकी आयमें सीटी की रैंक देखी जाएगी और PCM के मार्क्स देखे जाएंगे इतनी चीज़े हैं यही सेम चीज ग्रेट इस्टन में रहेगी यही सेम चीज फ्लीट में रहेगी और SCI में तो आप डिरेक्ली इंटर्व्यू के थ्रू जा सकते हो अब रिटन की बात जहां दगाती है एंग्लो इस्टन के रिटन के बारे में पहले ही बात कर चुके है व इसमें जो mathematics होता हूं mostly aptitude level का यानि की यह तरह इंटेंस level का ही होता है फ्लीट मैंने का paper comparatively काफी easy होता है 50 questions ही होते है टाइम काफी कम होता है 35 minutes का time होता है यह शायद उल्टा 35 questions 50 minutes का time होता है वट इस तरीके का ही paper होता है मेरे काल से 35 minutes 50 questions है ऐसा time रहता है इसमें और SCI में क इसम, अब इसके अलावा क्या है? अगर और भी कोई आपके पास डाऊट्स आते हैं कि इन कम्पणीज में और क्या हो सकते हैं? क्योंकि काफी सारा क्राइटेरिया मैंने पहले ही बना दिया है, मैं इसके प्लेश्क प्लेश्च भी बना रहा हूँ तब तक के लिए all the best ठंग से prepare करो और मैंने जैसा कि बताया था कि एक batch मैंने start किया है जिसमें मैं अभी फिलाल जितने भी PYQs हैं वो सारे के सारे solve करवा रहा हूँ अनकेडमी पर है तोड़ा technical issue की वज़े से एक दू दिन ग्लास उसमें होनी भाई है लेकिन अभी से सारे के सारे papers उसमें कल से solve होने वाले है तो अगर अभी तक नहीं join किया तो जाकर के फटा-फट join कर लो एंग्लो और grade के सारे papers एविन fleet के तो खेर paper वैसे नहीं मिलते है लेकिन अग्लो और grade की जितने भी papers है वो सारे के सारे आपको प्रीवियस येस के सारे के सारे पेपर आपको आपके बिल जाएगे हैं ठीक है ओल दा बैस गाइस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में बिल जाएगा चाओ